जय माता रानी की। गरुड़ पुराण के आठवें अध्याय के विषय में जानकारी लेकर के आए हैं। पक्षीराज गरुड़ पुनः भगवान श्री हरि से कहते हैं, हे प्रभु, पुण्यात्माओं की सारी पारलौकिक क्रियाओं के संबंध में कृपया करके कुछ बतलाइए। पुत्रों को जिस प्रकार से वह क्रिया करनी चाहिए वह सविस्तार से मुझे बतलाइए। भगवान श्री हरि कहते हैं, हे पक्षीराज गरुड़, आपने मनुष्यों के हित की दृष्टि से पुनः बड़ी ही उत्तम बात पूछी है। एक धार्मिक मनुष्य के योग्य जो कार्य होते हैं वह सब मैं तुम्हें बतलाता हूँ। पुण्यात्मा व्यक्ति वृद्धावस्था के प्राप्त होने पर अपने शरीर को व्याधिग्रस्त तथा ग्रहों की प्रतिकूलता को देखकर और प्राणवायु के नाद न सुनाई पड़ने पर तथा अपने मरण का समय निकट जानकर निर्भय हो जाना चाहिए। आलस्य का परित्याग करना चाहिए तथा जाने अनजाने में किए गए पापों के विनाश के लिए उन पापों का प्रायश्चित करना चाहिए। जब आतुर काल अर्थात अंतिम समय उपस्थित हो जाए तो स्नान करके शालग्राम स्वरूप भगवान श्री विष्णु की पूजा करना चाहिए। गंध, पुष्प, कुमकुम, तुलसी दल, धूप, दीप तथा नैवेद्य से भगवान की पूजा करना चाहिए। ब्राह्मणों को दक्षिणा देकर के और नैवेद्य का ही भोजन करना चाहिए जो भगवान को आपने नैवेद्य के रूप में अर्पण किया था। नैवेद्य का ही भोजन करना चाहिए तथा द्वादशाक्षर मंत्र का जप करना चाहिए। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, यह मंत्र द्वादशाक्षर कहलाता है। इसी मंत्र का जाप करना चाहिए। भगवान विष्णु और शिव के नाम का सदैव स्मरण करते रहना चाहिए तथा पास में समीप में बैठे हुए बंधु बांधवों से भी यही अपेक्षा रखनी चाहिए कि वो भगवान के नाम का संकीर्तन करते रहें, जिससे कि हमारे कान में, हमारे कर्ण में भगवान के नाम उत्तरोत्तर वृद्धि को आते ही रहें, प्राप्त होते ही रहें। कभी भी मरणासन व्यक्ति के आकर पास में बैठ कर के बांधवों को शोक नहीं करना चाहिए। यदि वह शोक करते हैं तो प्राणी का मन भटक जाता है, सांसारिक विषयों में लग जाता है और भगवान से वह विमुख हो जाता है, जिससे कि उस प्राणी को अधोगति प्राप्त हो सकती है। भगवान श्री हरि कहते हैं, विद्वान व्यक्ति को मत्स्य, कूर्म, वाराह, नरसिंह, वामन, परशुराम, राम, कृष्ण, बुद्ध और कल्कि, इन नामों का सदा स्मरण एवं इन्हीं नामों का सदैव कीर्तन करते रहना चाहिए। जो व्यक्ति रोगी के समीप भगवान के इन नामों का कीर्तन करते हैं, वे ही उस रोगी के सच्चे बांधव कहलाए जाते हैं। अर्थात मरणासन्न अवस्था में बंधु बांधवों को उस मरणासन्न व्यक्ति के समीप में बैठ करके भगवान के नाम का ही उच्चारण करना चाहिए, क्योंकि भगवान के नाम का मंगलमय नाम जिसकी वाणी से उच्चारित होता है, उसके करोड़ों करोड़ों जन्मों के महापातक तत्काल ही भस्म हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। इसलिए सदैव भगवान के नाम का संकीर्तन करना चाहिए। श्रीमद् भागवत महापुराण में एक बहुत सुंदर ही कथा है कि नारायण का नाम लेकर के पुत्र के बहाने से अजामिल भी भगवान के धाम को प्राप्त हो गया। इसलिए जो अपने बालक का नाम लेकर के, कहने का तात्पर्य भगवान के नाम को लेकर के जो जो भी श्रद्धापूर्वक भगवान के नाम का उच्चारण करते हैं, वह निश्चित ही इस भव सागर से मुक्त हो जाते हैं। भले ही उसने बहुत सारे पाप किए हों जीवन में, परंतु भगवान के स्मरण किए जाने पर भगवान उसके समस्त पापों को नष्ट कर देते हैं। जैसे अग्नि में हाथ डालने पर आप जल ही जाएंगे, क्योंकि अग्नि का तो कार्य ही है जलाना। आपको ज्ञान हो चाहे ना हो, चाहे आपको इस बात का बोध हो अथवा ना हो, फिर भी यदि आप अग्नि में अपने हाथ को डालते हैं तो जलना निश्चित ही है। इसलिए ठीक उसी प्रकार से भगवान का नाम तारण योग्य है। इसलिए जब भी आप भगवान के नाम का उच्चारण करते हैं तो उससे आपके कलमश कट जाते हैं, वह पाप भी जल करके भस्म हो जाते हैं, चाहे आपको इसका बोध हो अथवा ना हो। भगवान श्री हरि कहते हैं, पापों का समूल विनाश करने की जितनी शक्ति भगवान के नाम में है, उतनी शक्ति तो पातकी मनुष्य के पाप कर्मों में भी नहीं है। कहने का तात्पर्य भगवान का नाम सर्वोच्च है और सदा ही मंगलकारी है, सदा ही मंगल करने वाला है। यमराज सदा अपने किंकरों से कहते हैं, अपने दूतों से कहते हैं कि हमारे पास नास्तिक जनों को ले आया करो, भगवान के नाम का स्मरण करने वाले मनुष्यों को मेरे पास मत लाया करो, क्योंकि मैं स्वयं अच्युत, केशव, राम, नारायण, कृष्ण, दामोदर, वासुदेव, हरि, श्रीधर, माधव, गोपिका वल्लभ, जानकी नायक भगवान श्री रामचंद्र का भजन करता हूँ। जो भी प्राणी भगवान की शरणागति को स्वीकार कर लेता है, ऐसे व्यक्तियों से तुम दूर ही रहना, उनको कभी भी मेरे पास मत लाना। तथा जो सदैव भगवान नाम संकीर्तन से विमुख रहते हैं, भगवत भक्ति से जिनका कोई नाता नहीं है, ऐसे नरक के मूल गृहस्थी के प्रपंच में तृष्णा से जो बद्ध रहते हैं, ऐसे असत पुरुषों को मेरे पास ही लाया करो। बड़ा ही सुंदर श्लोक है। जिह्वान भक्ति भगवत गुण नामधेयं चेतश्च न स्मरति तच्चरणारविन्दम्। कृष्णाय नो नमति यच्छिर एकदापि। तानानयध्वमसतो कृतविष्णुकृत्यान्। कहने का तात्पर्य, जिनकी जिह्वा भगवान के गुण और नाम का संकीर्तन नहीं करती, जिनका चित्त भगवान के चरणारविंद का स्मरण नहीं करता, जिनका सिर एक बार भी भगवान को प्रणाम नहीं करता, ऐसे भगवान श्री विष्णु के आराधना, उपासना आदि कृत्यों से रहित असत पुरुषों के मेरे पास ही लाया करो। भगवान कहते हैं, पक्षीराज, जगत में मंगल स्वरूप भगवान श्री विष्णु के कीर्तन का एकमात्र ही महान पापों के आत्यंतिक और एकांतिक निवृत्ति का प्रायश्चित है, ऐसा तुम जान लो। कहने का तात्पर्य, यदि किसी पाप का प्रायश्चित करना है तो भगवान के नाम का उच्चारण तथा संकीर्तन ही करना चाहिए। इससे बड़ा प्रायश्चित और कुछ भी नहीं है। यदि भगवान के नाम से विमुख रहे तो दुर्बुद्धि प्राणी को उसी प्रकार पवित्र नहीं कर सकते जैसे मदिरा से भरे घट को गंगा जी के सदृश अनेक पुण्य नदियां भी पवित्र नहीं कर सकती। कहने का तात्पर्य, यदि मदिरा से भरा हुआ कोई घड़ा गंगा जी में डाला जाए तो वह पवित्र नहीं हो सकता। इसलिए हे पक्षीराज, जो भगवान नाम संकीर्तन करते हैं, जो भगवान की शरणागति को स्वीकार कर लेते हैं, ऐसे प्राणी स्वप्न में भी कभी यम तथा यमदूतों को नहीं देखते हैं। जो व्यक्ति अंत काल में भगवान श्री कृष्ण की श्रद्धा उपासना करते हैं, उनकी भगवत भक्ति करते हैं तथा ऐसे ही भगवत भक्ति करने वाले ब्राह्मणों को जो गाय का दान करते हैं, ऐसे प्राणी कभी भी वैतरणी नदी में जाकर के नहीं गिरते। इसलिए सदैव सदा सर्वदा महाविष्णु के नाम का स्मरण करना चाहिए। भगवान श्री हरि बड़ा ही सुंदर उपाय बतलाते हैं, कहते हैं कि विष्णु सहस्र नाम का पाठ करना चाहिए। विष्णु सहस्रनाम का पाठ मैंने अपने कुछ पहले वीडियो में मैंने पाठ किया है, आप उसको सुन सकते हैं। विष्णु सहस्रनाम का पाठ श्रवण भी करने मात्र से प्राणी का कल्याण हो जाता है। भगवान श्री हरि कहते हैं, एकादशी का व्रत, गीता पाठ तथा गंगा जल, तुलसी दल, भगवान विष्णु का चरणामृत और भगवान का नाम, ये मरण काल में मुक्ति प्रदान करने वाले होते हैं। इसके बाद घृत और सुवर्ण सहित अन्नदान का संकल्प करना चाहिए। श्रोत्रिय द्विज अर्थात वेद पाठी ब्राह्मण को सवत्सा गौ का दान करना चाहिए। कहने का तात्पर्य, जिस गाय का बछड़ा भी हो, ऐसी सवत्सा गौ का दान ही करना चाहिए।
हे पक्षीराज, जो मनुष्य अंत काल में थोड़ा या उससे थोड़ा ज़्यादा या बहुत दान करता है और पुत्र उसका अनुमोदन करता है, अर्थात वो ऐसा कार्य पुत्र भी उसका करता है, वह दान अक्षय होता है, अर्थात उस दान का फल कभी भी क्षय नहीं होता है, वह बहुत बड़ा दान कहलाता है। बड़ा ही सुंदर श्लोक है। अंतकाले तु सत्पुत्रः सर्वदानानि दापयेत्, एतदर्थं सुतो लोके प्रार्थ्यते धर्म को विदैः। सत्पुत्र को चाहिए कि अंतकाल में अपने पिता के प्रति समस्त प्रकार के दान करने चाहिए। लोक में धर्मज्ञ पुरुष इसीलिए पुत्र के लिए प्रार्थना करते हैं। अपने पिता को मरणासन्न की अवस्था में लेटे हुए देख करके पुत्रों को उनके द्वारा पूर्व संचित धन के विषय में तृष्णा नहीं करनी चाहिए, अर्थात पिता के द्वारा किया गया हुआ धन संचय उसके विषय में लोभ या लालच नहीं करना चाहिए। भगवान श्री हरि कहते हैं, अंत काल में और ग्रहण काल में इन दोनों कालों में दिए गए दान का विशेष महत्व होता है, इसलिए तिल आदि अष्टदान अवश्य देने चाहिए। अब अष्टदान कौन से हैं? तिल, लोहा, सोना, कपास, नमक, सप्तधान्य। सप्तधान्य में धान, जौ, गेहूं, मूंग, उड़द, ये सप्तधान्य होते हैं। भूमि और गौ, इनमें से एक एक का दान भी पवित्र करने वाला है, अर्थात यदि इनमें से कोई एक वस्तु भी आपने दान की तो वह पवित्र और मंगलकारी माना गया है। यह महाअष्टदान महापातकों का नाश करने वाला है, अतः अंतकाल में इसे देना ही चाहिए। इस प्रकार का दान करने से जो फल प्राप्त होता है, हे पक्षीराज, उसे अब सुनो। तीन प्रकार के पवित्र तिल मेरे पसीने से उत्पन्न हुए हैं। असुर, दानव और दैत्य तिल दान से तृप्त होते हैं। तीन प्रकार के तिल, श्वेत अर्थात सफ़ेद, कृष्ण अर्थात काला, कपिल अर्थात भूरा। सफ़ेद, काला और भूरा, ये तीन प्रकार के तिल बतलाए गए हैं। लोहे का दान भूमि में हाथ रख करके करना चाहिए। ऐसा करने से वह जीव यम सीमा को प्राप्त नहीं होता तथा यम मार्ग में वह नहीं जाता है। पाप कर्म करने वाले व्यक्तियों का निग्रह करने के लिए यम के हाथ में कुल्हाड़ी, मूसल, दंड, तलवार तथा छुरी शस्त्र के रूप में रहते हैं। यमराज के आयुधों को संतुष्ट करने के लिए यह लोहे का दान कहा गया है। इसलिए यमलोक में सुख देने वाले लोह का दान अर्थात लोहे का दान करना ही चाहिए।
यम के महादूत लोह दान से सुख प्रदान करने वाले होते हैं। उनके नाम इस प्रकार हैं: उरण, श्याम सूत्र, शंडामर्क, उदुम्बर, शेषम्बल, ऐसे नाम यम के दूतों के हैं। ये यम के महादूत कहलाए गए हैं। भगवान श्री हरि कहते हैं, पक्षीराज, परम गोपनीय और दानों में उत्तम दान को सुनो। भूलोक अर्थात पृथ्वी, भुवर्लोक अर्थात अंतरिक्ष तथा स्वर्गलोक में रहने वाले मनुष्य, भूत, प्रेत तथा देवगण, ये सभी संतुष्ट होते हैं। ब्रह्मा आदि देवता, ऋषिगण तथा धर्मराज के सभासद स्वर्ण दान से संतुष्ट होकर के वर प्रदान करने वाले होते हैं। इसलिए प्रेत के उद्धार के लिए स्वर्ण दान ही करना चाहिए। हे पक्षीराज, स्वर्ण का दान देने से जीव यमलोक में नहीं जाता है, उसे स्वर्ग की ही प्राप्ति होती है। बहुत काल तक वह जीव सत्यलोक में निवास करता है। इसके पश्चात इस लोक में रूपवान, धार्मिक, वाकपटु, श्रीमान और अतुल पराक्रमी राजा होता है। कपास का दान देने से यमदूतों से उसे भय नहीं होता तथा नमक, कपास, तिल और स्वर्ण के दान से यमपुर के निवासी चित्रगुप्त आदि संतुष्ट होते हैं। सप्तधान्य प्रदान करने से धर्मराज और यमपुर के तीनों द्वारों पर रहने वाले अन्य द्वारपाल भी प्रसन्न होते हैं। सप्तधान्य धान, जौ, गेहूं, मूंग, उड़द, कंगुनी और चना, ये सप्तधान्य कहलाए गए हैं। भगवान श्री हरि कहते हैं, जो व्यक्ति गोचर्म मात्र भूमि दान देता है किसी सत्पात्र को, वह ब्रह्म हत्या के पाप से सदैव मुक्त होकर पवित्र हो जाता है। अब यहाँ पर गोचर्म दान का क्या तात्पर्य है? कहते हैं, गवाम शतम वृषश्चैको यत्र तिष्ठत्ययंत्रितः तद गोचर्मेति विख्यातम दत्तम सर्वाघनाशनम। अर्थात सौ गायें और एक बैल जितनी भूमि पर स्वतंत्र रूप से रह सकें, विचरण कर सके, उतनी विस्तार वाली भूमि गोचर्म कहलाती है। इसका दान समस्त पापों का नाश करने वाला होता है। राजा के राज्य संचालन करने में जो पाप हो जाते हैं तथा व्रत इत्यादि में जो पाप हो जाते हैं, तीर्थ इत्यादि में जाकर के जो पाप हो जाते हैं, ऐसे पाप और किसी दान से नष्ट नहीं होते हैं, बल्कि वह वह पाप केवल भूमि दान से ही नष्ट होते हैं। जो व्यक्ति ब्राह्मण को धान्यपूर्ण पृथ्वी का दान करता है, वह देवताओं और असुरों से पूजित होकर इंद्रलोक में जाता है। भगवान कहते हैं, हे पक्षीराज, अन्य दानों का फल थोड़ा होता है, परंतु भूमि का दान प्रतिदिन बढ़ता ही चला जाता है। भूमि का स्वामी होकर जो भी ब्राह्मण को भूमि नहीं देता, वह किसी ग्राम में एक कुटिया तक भी प्राप्त नहीं कर पाता। जन्म जन्मांतर में प्रत्येक जन्म में वह दरिद्र ही बना रहता है।
भूमि का स्वामी होने के अभिमान में जो भूमि का दान नहीं करता, वह तब तक नरक में निवास करता है जब तक शेषनाग पृथ्वी को धारण करते हैं। इसलिए भूमि के स्वामी को भूमि दान तो करना ही चाहिए। अन्य व्यक्तियों के लिए भूमि दान के स्थान पर गौदान का विधान किया गया है। इसके बाद क्रमशः अंत धेनु का दान, रुद्र धेनु का दान तथा ऋण धेनु देकर के मोक्ष धेनु का दान करना चाहिए। अब ये किस प्रकार से हैं, इसको बतलाते हुए कहते हैं, मृत्यु के दुख को दूर करने के लिए दी जाने वाली गाय रुद्रधेनु कहलाती है। जाने अनजाने में ऋण की मुक्ति पाने के लिए ऋण धेनु का दान किया जाता है। मुक्ति के लिए दी जाने वाली गाय मोक्ष धेनु तथा वैतरणी नदी को पार करने वाली वैतरणी धेनु भी कही जाती है। हे खग, हे पक्षीराज गरुण, इस प्रकार से वैतरणी धेनु का भी दान क्रमशः करना चाहिए। दान में दी गई गौवें मनुष्य को त्रिविध अर्थात आधिभौतिक, आधिदैविक, आध्यात्मिक पापों तथा कायिक, वाचिक एवं मानसिक पापों से मुक्त करती हैं। प्राणी के बाल्यावस्था में, कुमारावस्था में, युवावस्था में, वृद्धावस्था में अथवा दूसरे जन्म में, रात में, दिन में, मध्याह्न काल में, अपराह्न काल में तथा दोनों संध्या कालों में शरीर, मन और वाणी से जो जो पाप किए जाते हैं, वे सभी पाप तपस्या और सदाचार से युक्त वेदविद ब्राह्मण को सवत्सा और दूध देने वाली कपिला गाय का एक बार मात्र दान कर देने से उसके जीवन काल के समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। अतः दान में दी गई वह गौ अंत काल में गोदान करने वाले व्यक्ति का उसके समस्त पापों से उसका उद्धार कर देती है। स्वस्थ अवस्था में दी गई गाय का दान सबसे उत्तम होता है। ठीक क्रमशः आतुरावस्था में दी गई सौ गौ, मृत्यु काल में दी गई एक हजार गौ तथा मरणोत्तर काल में दी गई एक लाख गौ के दान का फल क्रमशः बराबर ही होता है। कहने का तात्पर्य स्वस्थ अवस्था में दिया गया गौ का दान ही सर्वश्रेष्ठ गौदान कहा गया है। तीर्थों में जाकर के किसी सत्पात्र को दी गई एक गौ का दान एक लक्ष गोदान के तुल्य होता है। किसी कुपात्र को दिया गया हुआ गौदान गौदान करने वाले को नरक में ले जाता है। इसलिए अपने कल्याण की इच्छा करने वाले विद्वान को किसी कुपात्र को दान नहीं देना चाहिए। एक बार में दी गई हुई गौ का दान फिर दोबारा उसी गौ का दान नहीं करना चाहिए। हे पक्षीराज गरुण, मैंने पहले वैतरणी नदी के विषय में तुमसे कहा था, उसे पार करने के लिए जो भी उपाय होते हैं वह उस गोदान के विषय में मैं तुमसे कहता हूँ।
काले अथवा लाल रंग की गौ को सोने की सींग, चांदी के खुर और कांसे के पात्र की दोहनी सहित दो काले रंग के वस्त्रों से आच्छादित करें। उसके कंठ में घंटा बांधें तथा कपास के ऊपर वस्त्र सहित ताम्र पात्र को स्थापित करके वहां लोह दंड सहित सोने की यम मूर्ति भी स्थापित करें और कांसे के पात्र में घृत रखकर यह सब ताम्र पात्र के ऊपर रखें। ईख की नाव बनाकर और रेशमी सूत्र से उसे बांधकर भूमि पर गड्ढा खोदें एवं उसमें जल भरकर वह ईख की नाव उसमें डालें। उसके समीप सूर्य की देह से उत्पन्न हुई धेनु को खड़ी करके शास्त्रीय विधि विधान के अनुसार उसके दान का संकल्प करें। ब्राह्मणों को अलंकार और वस्त्र का भी दान करें तथा गंध, पुष्प, अक्षत आदि से विधान पूर्वक गौ माता की पूजा करें। गौ की पूंछ को पकड़ करके ईख की नाव पर पैर रखकर ब्राह्मण को आगे करके और मंत्र पढ़ते हुए प्रार्थना करते हुए गौ का दान करें। ब्राह्मण देवता के समक्ष प्रार्थना करते हुए कहना चाहिए, हे शरणागत वत्सल, हे भवसागर में डूबे हुए शोक संताप की लहरों से दुख प्राप्त करते हुए प्राणी जनों के रक्षक तो आप ही हैं। हे ब्राह्मण श्रेष्ठ, हे विष्णु स्वरूप ब्राह्मण, हे भूमिदेव, कृपया करके आप मेरा उद्धार कीजिए। मैंने दक्षिणा सहित यह वैतरणी रूपिणी गौ आपको दिया है। आपको बारंबार नमस्कार है। मैं महाभयावह यम मार्ग में सौ योजन विस्तार वाली उस वैतरणी नदी को पार करने की इच्छा से आपको इस वैतरणी गौ का दान देता हूँ। आपको बारंबार नमस्कार है। ब्राह्मण को नमस्कार करने के बाद उस वैतरणी धेनु से भी प्रार्थना करना चाहिए। यम द्वार के महामार्ग में वैतरणी नदी को पार कराने के लिए हे वैतरणी धेनु, आप मेरी प्रतीक्षा करना। आपको बारंबार नमस्कार है। मेरे आगे भी गौ हों, मेरे पीछे भी गौ हों, मेरे हृदय में भी गौ हों और मैं गौओं के मध्य में निवास करूं। जो लक्ष्मी सभी प्राणियों में प्रतिष्ठित है तथा जो देवता में प्रतिष्ठित है, वे ही धेनु रूपा लक्ष्मी देवी मेरे पापों को नष्ट करें। इस प्रकार मंत्रों से भली भांति प्रार्थना करके हाथ जोड़ करके और यम की प्रदक्षिणा करके सब कुछ ब्राह्मण को दान करना चाहिए। भगवान श्री हरि कहते हैं, हे पक्षीराज गरुड़, इस विधान से जो वैतरणी धेनु का दान करता है वह धर्म मार्ग से धर्मराज की सभा में जाता है। शरीर की स्वस्थावस्था में ही वैतरणी विषयक व्रत का आचरण कर लेना चाहिए और वैतरणी पार करने की इच्छा से विद्वान को वैतरणी गौ का दान करना चाहिए। हे पक्षीराज, वैतरणी गौ का दान करने से महामार्ग में वह नदी नहीं आती, इसलिए सर्वदा पुण्यकाल में गोदान करना चाहिए।
गंगा इत्यादि सभी तीर्थों में, ब्राह्मणों के निवास स्थान में, सूर्य और चंद्र ग्रहण काल में, किसी उत्सव और पर्व में, अमावस्या तिथि में तथा उत्तरायण और दक्षिणायन तथा अन्यान्य पुण्य कालों में उत्तम गोदान को देना चाहिए। जब कभी भी श्रद्धा उत्पन्न हो जाए और जब भी दान देने के लिए सुपात्र प्राप्त हो जाए, वही समय दान के लिए अत्यंत ही पुण्यकाल माना गया है, क्योंकि संपत्ति कभी भी स्थिर नहीं रहती, कभी रहती है, कभी चली जाती है। शरीर नश्वर है, कभी रहता है और कभी नहीं रहता। इसलिए सदा संपत्ति रहने वाली नहीं है और न ही शरीर सदा सर्वदा रहने वाला है। इसलिए जब भी सत्पात्र मिल जाए, जब भी आपके पास सामग्री एकत्रित हो जाए, धन इत्यादि, तो उसी क्षण कल्याण की भावना रख करके और विद्वान ब्राह्मण को, सुपात्र को दान देना चाहिए। अपने हाथ से अपने कल्याण के लिए दिया गया अल्प वित्त वाला वह दान भी अक्षय होता है और उसका फल भी तत्काल प्राप्त होता है। पृथ्वी लोक में जो जो दान जिस भी मनुष्य के द्वारा दिए जाते हैं, वह यमलोक के मार्ग में सभी आगे आगे उपस्थित हो जाते हैं। अतः केवल धर्म के सेवन से ही मनुष्य के जीवन की सफलता निश्चित होती है। धन, पुत्र, पत्नी आदि तथा बंधु बांधव यह शरीर के सब साथी हैं, यह सब अनित्य हैं। इसलिए सदैव धर्माचरण करना चाहिए। जब तक मनुष्य जीता है तभी तक बंधु बांधव और पिता आदि का संबंध रहता है। मरने के पश्चात क्षण भर मात्र में संपूर्ण स्नेह संबंध निवृत्त हो जाता है। इसलिए जीवित अवस्था में सिर्फ आत्मा ही हमारी अपनी बंधु और बांधव है, ऐसा ही विचार करना चाहिए। क्योंकि मृत शरीर को काठ और ढेले के समान पृथ्वी पर छोड़कर बंधु बांधव विमुख होकर के लौट जाते हैं, केवल धर्म ही उसका अनुगमन करता है। धन संपत्ति भी घर में ही छूट जाती है, सभी बंधु बांधव श्मशान में छूट जाते हैं, किंतु प्राणी के द्वारा किया हुआ शुभाशुभ कर्म परलोक में उसके पीछे पीछे जाता है। शरीर आग से जल जाता है, किंतु किया हुआ कर्म साथ में ही रहता है। प्राणी जो कुछ पाप अथवा पुण्य करता है उसका वह सर्वत्र भोग प्राप्त करता है। इस दुखपूर्ण संसार सागर में कोई भी किसी का बंधु नहीं होता। प्राणी अपने कर्म संबंध से संसार में आता है और फल भोग से कर्म का क्षय होने पर पुनः चला जाता है, अर्थात पुनः मृत्यु को प्राप्त हो जाता है। यदि मन में दान करने की इच्छा हो तो उस दान को स्वयं अपने ही हाथ से करना चाहिए। दान देते हुए मन में यह विचार रखना चाहिए कि पूर्व जन्म के किए गए हुए कर्मों के द्वारा मुझे आज ये संपत्ति प्राप्त हो रही है, जिसको मैं दान यहाँ कर रहा हूँ। क्योंकि धर्म का अनुसरण करने से धर्म से अर्थ की प्राप्ति होती है और धर्म से काम की प्राप्ति होती तथा धर्म से ही मोक्ष की भी प्राप्ति होती है, इसलिए धर्माचरण सदैव करना चाहिए।
माता पिता के निमित्त जो धन पुत्र के द्वारा सत्पात्र को समर्पित किया जाता है, उससे पुत्र, पौत्र और प्रपौत्र के साथ वह व्यक्ति स्वयं भी पवित्र हो जाता है। पिता के उद्देश्य से किए गए दान से सौ गुना, माता के उद्देश्य से किए गए दान से हजार गुना, बहन के उद्देश्य से किए गए दान से दस हजार गुना और सहोदर भाई के निमित्त किए गए दान से अनंत गुना पुण्य फल प्राप्त होता है। दान करने वाले प्राणी को कभी भी यम के दूतों से भय नहीं लगता तथा उसे यम की यातनाएं भोगनी नहीं पड़ती हैं। अंत में भगवान श्री हरि कहते हैं, जो पुत्र, पौत्र, सहोदर भाई, सगोत्री और सुहृज्जन दान नहीं देते, वे ब्रह्म हत्या के समान पाप को भोगते हैं, इसमें कोई भी संशय नहीं है। इस प्रकार से दान के निरूपण के स्वरूप में गरुड़ पुराण का आठवां अध्याय पूर्ण हुआ। आगे की और जानकारी तथा भगवान श्री हरि ने गरुड़ जी से और क्या क्या बातें कही तथा गरुड़ ने किस प्रकार से भगवान से और कौन कौन सी बातों को जानने का प्रयत्न किया, आगे के अध्यायों में जानकारी मिल पाएगी।